हेलो नमस्कार दोस्तो आज किस वीडियो में हम बताएंगे कि आखिर पूजा के समय सिर्ध क्यों ढखा जाता है पूजा के दौरान सिर्ध ढखने के पीछे बेग्यानिक और धार्मी कारण क्या है हिंदु धर में सिर्ध धखने की परंपरा कई सदियों से चली आ रही है महिलाएं बड़े बुजर्गों को सम्मान देने के लिए हमेशा साड़ी अदुपटा से सिर्ध धखती है वैसे तो सिर्ध धखना सम्मान का सूचक होता है लेकिन पूजा पाट के दोरान सिर्ध धकना न केवल महिला बलकि पुर्सों के लिए जरूरी होता है ऐसा कन्ना सुब माना जाता है कहा जाता है कि इसे बैक्ति को पूजा का पूरा लाव मिलता है लेकिन वास्तों में इसके पीछे क्या कारण है और इसे क्या फाइदे होते हैं आए जानते माना जाता है कि जब सिर्ध धका हुआ होता है तब हमारा ध्यान इधर उधन नहीं जाता सास्त्रों के अंसर सिर्ध धकने का एक कारण ये भी बताया जाता है कि पूजा में काले रंग का प्रयोग वर्जित माना गया है हमारे बाल भी काले होते हैं इसलिए पूजा के दवरान नकारात्मक्ता से बचने के लिए सिर्धकना जरूरी होता है जिसके चलते पूजा पर पूरा फोकस रहता है इस नियम का पालन करने से ये लोगों को भागे का साथ भी दो गुना मिलता है अब ये जान लेते हैं कि सिर्ध धकने की पीछे बेग्यानी कारण क्या है। कहा जाता है कि आकास में कई तरह की तरंगे निकलती हैं जिनमें कुछ खराब भी होती हैं। ऐसे में पूजा के दवरान जब हम ईसोर का ध्यान करते हैं तो तरंगे भी हमें अपनी और आकरसित कर के सिर्ध धकर पूजा करने के पीछे बेग्यानी कारण ये भी है कि सिर्ध धकर हवन में बैठने से आ के लप्टों से सरीर का पान नें अंतिरित रहता है। गई लोगों में बाल जणने और डैंडर पाज जिसे समस्या होती हैं, ऐसे में पूजा की समागरियों में बाल ये डैंडर गिनने से वो असुद हो जाते हैं, इसलिए भी पूजा में सिर्ध धकना जरूरी होता है, सिर्ध धक कर पूजा करने की पीछे एक वज़ा वातावर अच्छा बनता है